जैहिन दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होगे दोस्तों एक नई भरती का अपडेट मैं आपके सामनी ले करके आया हूँ जो कि सम्मंदित है भारती डाक विभाग यानि कि इंडिया पोस्ट आफिस से सम्मंदित है दोस्तो ग्रूप C की वेकेंसी है और इसमें अलग-अलग पोश्ट पे वेकेंसी आई है दोस्तों ठीक है फार्म को किस प्रकार से फिल करना है कौंकों से लोग फार्म को फिल कर फकते हैं जो हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब लिजेगा थोड़ा सा सवपोर्ट किजिए दोस्तो चैनल सब्सक्राइब करने में आपको पाइफा नहीं लगेगा और मुझे मोटीवेशन मिलता है आपका एक लाइक जो है मुझे मुझे मॉटीवेट करता है कि वीडियो बनान जीएगा एज की मैं बात करूंगा तो 18-30 साल के जो कंडिडेट है वो फार्म को फिल कर फक्ते हैं जनरल और EWS के कंडिडेट का यहां पर मैं बता रहा हूं एज में छूट भी दिया जा रहा है OBC के कंडिडेट को 3 साल और SCST के कंडिडेट को यहां पर 5 साल का छूट मिल रहा है तो परियापत मातरा में देखें यहां पर एज दिया जा रहा है दोस्तों आप लोग फार्म को फिल कर फक्ते हो देखिए जो भारती डाग विभार GDS की वेकेंसी आई है दोस्तों 40889 पोश किसी भी कैटेगरी के इंतरगात आप आते हो कोई भी पाइफा नहीं लगेगा दोस्तों जीरो रुपैरिंग बिलकुल निश्यल को आप लोग फार्म को फिल कर सकते हो ठीक है एप्लाई मोड जो रहेगा आफ्लाइन रहेगा जी हां दोस्तों यह जो वेकेंसी आई है यह है दोस्तों ऑन-lai eine अगर आप लोग चाहेंगे कि मैं आउलाइन आप लोग फार्म को फिल कर सको तो आप अउन-लाइन फार्म को फिल नहीं कर पाऊंगे ठीक है मैं भी आपको वीडियो में आगे बताओंगा दोस्तों किस प्रकार फे आप लोग आवेधन कर सकेंगे फार related trade से ठीक ना मैं आभी आपको बताऊंगा कि किस trade से जो है आपके पाफ experience होना चाहिए या फिर किसी भी private संस्था से अगर आप लोगों ने जो है certificate अगर आपके पाफ होगा काम का experience होगा तो भी आप लोग फार्म को फिल कर फक्त हो यदि अगर आपके पाफ यह चीज नहीं ह तो आई टी आई होल्डर कंडिडेट यानि कि वे चात्र जो आई टी आई पाफ हैं वे भी इस वाम को फिल कर सकते हैं दोस्तों ठीक ना तो कहीं न कहीं आई टी आई पाफ चात्रों के लिए बहुत बड़ी खुश खबरी है दोस्तों देखें जॉब का location कहा रहेगा तो म मुंबई वे जॉब location रहेगा दोस्तों और इसकी salary जो आपको दी जाएगी वो लेवल टू पे दी जाएगी जी हां दोस्तों लेवल टू पे इसकी salary मिलेगी दोस्तों यानि कि जो सुरवाती salary रहेगी आपकी वह 19,000 पे ज्यादा रहेगा चूँकि इसमें HR allowance महेंगाई भ जानकारी होनी चाहिए ठीक ना local language जैसे कि मुंबई में कौन सा local language चलता है मराथा तो मराथा language का आपके पाफ जानकारी होनी चाहिए दोस्तों तब जाकर के आप लोग apply किजेगा ठीक है नहीं तो अगर local language की जानकारी नहीं होगी तो वहाँ पे आप लोगों को दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है आई अब आगे बात कर लेते हैं selection process की दोस्तों तो इसे यहां पर देखे कोई भी exam नहीं होगा यहां पर केवल आपका जो है direct selection होगा दोस्तों ठीक ना केवल एक चीज होगा वो है trade test यानि कि जिस भी trade से आप लोगों ने ITI किया है या फिर एक सा पाइस वेकंसी डिटेल की बारे में हम लोग समझ लेते हैं कि कॉंग कॉंग से पोश्ट पे वेकंसी आई है तो motor vehicle, electrician में वेकंसी आई है दोस्तों साथ में mechanic motor vehicle के पोश्ट पे वेकंसी आई है painter पे वेकंसी आई है टीन स्मित उसके अलावा विल्डर, blacksmith और tire man पे वेकंसी आई है दोस्तों अलग अलग पोश्ट पे ये वेकंसी निकाली गई है ठीक है अब सबसे बड़ी बात आती है कि सरिये बताई है कि apply कैसे करें देखे apply के अगर मैं बात करूंगा तो जहां पर प्रतियोगी परिच्छा की किताबे मिलती है आप लोग वहां पर आप लोग ज द्वारा आप लोग apply करोगे और documents के अगर मैं बात करूंगा तो इसमें देखे आपका कछा 8 का certificate लएगा हो सके तो 10 भी लगा दीजेगा अगर आपके पाफ ITI है दोस्तों तो ITI का certificate लगना ही लगना है उसके अलावा आपके पाफ do missile certificate होना चाहिए कास्ट certificate होना चाहिए original आधार card होना चाहिए उसका जिरॉक्स copy लगेगा दोस्तों तो ये सारी चीजे आपके पाफ होना चाहिए ठीक है ना तो post office के माध्धम से इसे offline जो है speed post के जरिया इसे भेज फकते है यानि कि form को fill कर फकते हैं दोस्तों वहाँ पे देखे ticket भी लगता है ठीक है ना तो वह स vacancy जो है वो सरकारी result पर या फिर और भी जो पॉपलर पॉपलर जो website है उस पर शो होता है दोस्तों लेकिन जो छोटी मोटी vacancy होती है जिस पर नमबर आफ पोश्ट कम होते हैं तो वह vacancy जो है जल्दी सरकारी result पर या फिर उसके अलावा जो famous website है उस पर show नहीं किया आता है तो बहुत ज्यादा qualification भी नहीं मांगा जा रहा है यहाँ पर ना ही कोई आपका exam होगा दोस्तों ठीक ना केवल skill test लिया जागा तो अगर आप लोगों ने ITI किया हो या फिर एक साल का आपके पास experience certificate हो तो आप जरूर इस स्वाम को fill कीजेगा दोस्तों चुब कियेगा मत भ